दो करके और उसको छिलने का काम दो रूख रहेंगी आपका तो हम आपको इगवार में जाल के इसको चला करके दिखाए कि कैसे वर करती है आप देशिकों जितने जल्दी आलू डालो को यहां पर उतना ही जल्दी आपका इवर करना सुपर देती है गंटे में 300 किलो बड़े आप देख सकते हो सिंगल फेस की विजली होती है इसकी क्योंकि जिसका काम चोटा होता है या जिसके पाफ बड़ी का लोड रही है तो वह इस भट्टी का यूज कर सकता है अभी केवल आपको दिखाने की परफस्ते हम इसमें कम क्वांटिटी में आपना डाला है और कम प्रोग्राम डाला हुआ है आप लोग को लिखर का है हूं दुस्तान फूड मशिनरी पे तो चलिए मिलते हैं सर से दिखते हैं कौन सा वियापार एकौन सा लगूत देओगे कितनी अमाउंट से कितनी कुछी से आप लोग के सार्ट अप होने वाला है और क्या मुनाफ़ा क किया कमाहीं अप लोग की होगी सारा कुछ बताता हूं लोग को तो दुस्तीउ मेरे साथ नमस्कासर कैसे हैं अजय वीडियो में कौंसे बिजनस, कौंसे वियापार के आरे में बताने वहाले हुँ और यह पर कुछ प्रोट सहर में देख रहा हूं ही तो मारे वेर्यों को पाता हुनों मसीनों को लगाने के लिए तो आज सस्ते बजट में और घर पर ही नॉर्मल घर की बिजली से ही मसीनों को चला करके आप ऐसे ऐसे प्रोड़क बना सकते हो जो मार्किट में साल टू साल चलते हो और अच्छी कासी इनकी डिमांड होती है यह जो मसीन है यह स्नेक् इसने भी मार्किट में नमकीन आते हैं वो सारे हम अपनी इन मसीनों के द्वारा बनाने वाले हैं और साथ के साथ इन ही मसीनों में सिर्फ एक या दो मसीन एफ्टरा बढाएंगे तो हमारा चिप्स का भी कारोबार सुरू हो जाएगा तो आप 6-7 मसीन लगा करके चिप्स और नमकीन का कारोबारत सुरू करोगे कुछ आइटम ऐसे आप दे सकते हो यह रेडिमेट आटम आते हैं जिनको चाओमीन, कटोरी, पास्ता, इविसीडे बोलते हैं यह मार्किट में कच्चामाल रेडिमेट मिलता है जो हमने चिप्स और नमकीन के लिए मसीन लगाई है उ आप देखे हो नमकीन के जैसे आपका नवरतन है या गाटिया है या पीनट्स है या आपका मूंग दाला है यह सारे नमकीन ऐसे होते हैं जो साल टू साल मार्किट में चलते हैं तो यह सारे के सारे प्रोडुक्त करीब 50-60 तरहे हमारे इंचोटी सी मसीनों के दवारा बनने हो गई या रोल वगरा हो गए तो वह भी चीज़े प्रोड़ करा देते हैं इस बिजनिस को करने के लिए जो भी रो मेट्रियल या जो भी समान की जुरूद पड़ेगी वह सारा कुछ हम आपको यहां ऑन दो टेवल प्रोड करा करके देंगे चाहे वह कच्छा माल हो चाहे वह आपको अपने ब्रांड की पॉलिचिन चाहिए या किसी का बजट नहीं है ब्रांड की पॉलिचिन के लिए हम उनको रेडी मेट पनी भी अरेंड करा करके दे सकते हैं वह साथ के साथ क्वालिटी बनाने के लिए फ्लेवर होते हैं मैन तो वह फ्लेवर भी सारे हम प्रो करना चाहिए तो कितनी आमदनी कितनी इंवस्मेंट से कोई यह मशीन ले सकता है और यह काम को स्टार्ट कर सकता है कि सबसे बढ़ा इसमें जो बहुत से प्लांट हमारे पाजे से पफ के कुरकुरे के है कि 6-7 लाग के है लोगों का बजन नहीं हो पाता तो उसी बजट को दे आप लोग इसकाम को शुरू कर से हाँ अब हम से कम से कम इंवेटमेंट में आपको बहुत सी अच्छा प्रोडक्शन से ले कर घरे पाकेजें तक का पूरा प्रोसस दिखाएंगे हैं आपको आपको सारा ही में आपको ढम कर कर दिखांगा कान सी मशीन क्य से काम करती है अभ जो आलू के चिफ्ट में हमारा सबसे पहला एक स्टैप होगा हमारा यह होती है आलू छिल्ले की मसीन इसको होते है पटेटो फिलिंग मसीन एक बहच में हमारा 15-20 किलो माल आता है और एक मिनट के अंदर इसको परत आप देख रहो ही इसको छिल देखोगी और अच्छी लुक पर निकल रहा है और अंदर आपके आलू बिल्कुल बहुत कर के तिल हो रहे है जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे अलू छिलके तयार हो चुके है अब हम की चिप्स काटेंगे यह हमारी चिप्स काटने की मसीन है जो की एक घंटे में आपका 300-400 किलो का चिप्स काटेगी औ और इसमें सबसे बड़ा बैने पिटी है कि इसमें एक ही मसीन में तीन तरह की आप चिफ काट सकते हो जैसा आपको चिफ काटना है इसी डाई लगाईए चाहिए वो प्लैन चिफ हो चाहिए आपको जिग जेग हो प्लैन प्लैन जासरी प्लैन चिफ काटेल कि जैसे हम वे ब्लैन चिफ काटा है दिए और दहां थिएयसी चाहिए, आपको डाय में बाड़ा करें, इसमें ब्लें लगा होता है ब्लेड को आगे पीछे करके आप थिकने इसको मोटा पतला भी कर सकते हो और जो साइज होता वो आलू को पड़ेंड होता है जितना बड़ बड़ी चिप्स कटेंगा अब हम इसमें प्लैन की जगे जिग जग वाली चिप्स काटेंगे इस मसीन से तो यहां पर लगाएंगे जिगा करना serr हो जाएगा आपर सिर्फ में आलू ढालने हैं इस तरीका से और आपका यह जिग जाप्स को तरुम कटना है अब यह रिख 있는데 अब जो आको प कर सकते हैं सरहाल ही कि जो इसकी थिकनेश्ट की हम आपको प्रण पज़न्त करकें меньше जितना म powinद ने दालोगे प्रू चिप्स कटना सालू हो चुगा है अच्छा तीसी टाय लगा थी हमने आपर आप आप देख सकते हो चितने जल्दी आलू डालोगे यहां पर उसना ही जल्दी आपका इवर करना सुपर देती है घंटे में 300 क्लोवर आराम से कर देख सकते हो सिंगल फेस की बिजली होती है इसक कि इसकी वालिटी अच्छी बन सकते है और यहें इसका इस टार्च पो निकल दो पर निकल कोड़ने के बाद आप इसमें जो अफरा पानी आप देखोगे यह पानी है इसको निकालने के लिए ड्रायर करेंगे इस से क्या होगा जो इसना प्राइपानी वो सारा बाहर निकल कि यहां चीप्स बनाया है उसको हम इसमें इसमें फ्राइ करें के अपटी की जगे एक ट्राइर मसीन भी ले शक्तेजेसं करें उसके बाहरी ऐपको जिसका काम चोटा होता है या जिसके पाफ बिजली का लोड़ नहीं है तो बट्य का यूच कर सकता है रहीं है लाक्रण्ची हो चुकी है अब हम इनको आपको दिखाते हैं बाहर निकाल करते हैं तो तो जगजाइक वाला चिप्स होने बना रहता है वह हम जिस बट्टी में डाल रहे हैं दो से नहीं मिनिट में हमारे चिप्स तहीं के तयार हो जाती है यह हमारी फिंगर चिप्स है जी लच्छा चिप्स बोलते इसको लच्छा इनी मसीनों के द्वारा आप और भी 10-15 तरह के प्रोड़क्त लॉंच कर सकते हो जैसे आप दे सकते हो हमारे सामने काटोरी है चौमीन है पास्ता है ऐसे मार्किट में रेडिमेट आइटम होते हैं सि इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं यह वी ऐसे ही डालोंगर सीधा फ्राई हो जाएक तीस सेकंड के अंदर आप दोस्तों नमकीन बनाने के लिए जो हमारा सबसे प्रेला इस टैप होता है वो है बेसन मल्ली मशीन एक बार में हम 10-12 कि बेस्ट डालते हो और मार्क तीम मिनट के अंदर यह हमारा बेसन गुद करके तैयार हो जाता है नमकीन बनने के लिए तो यह हमारा करी वही पांच किलो बेसन है जिसका हम ट्रायल परफेस्ट लिए आपको सूट दिखांगे पूरा कि कैसे यह काम करेंगी नमक डालेंगे ताकि हमारी क्वालिटी अच्छी बने और टेफ अच्छा रहें इसमें कुछ परसेंट हम थोड़ा सा तेल डालेंगे ताकि बेस्ट को क्वालिटी बनने में साहता मिले यहां पर हमारा बेसन गुद के तयार हो चुका है और हमने इसकी इस तरीका से गोल-गोल लोई बना लिए ताकि हम अपनी नमकीन मसीन में ड करीब 2-15 नमकीन मना सकते हो और सिर्फ सीधा सा फंडा होता है जो बेसन गुद के तेयार हो तो इसकी लोई को यहां पर डालना है मसीन चालू करेंगे तो हमारा नमकीन मना अफू हो जाएगा इस प्रोड़क्शन की बात करने तो एक बार मतलब कितना अम प्रोड़क्शन कर सकते हैं एक गंटे में आपका करीब 70-80 को आराम से बना देगी अच्छा बट्टी के साथ अगर अगर फ्रायर के साथ जाते हो तो यह 100 को तक निकाल देगी इस मतलब निकाल लेका निकाल ल मसीन के द्वारा ठीक है अपको बनाना है अपने इसमें अपना फ्लेवल लगाईए और यह मसीन एक बैच में आपका करीब 10-12 किलो का बैच तियार कर देगी और मातर दो मिनिट के इंदर हमारा फ्लेवर निकाल हो जाता है तरीकर देखिए पुरा मसाला चेसमें पूर आप देखे तो तोड़ने में बिलकुल अवाज आ रही है आपकी यह बिल्कुल करंच यह था है यह जी भुजिया जो हमें अभी पराई करा था उसका अभी फ्लेवरिंगर कर दिखाएंगे आपका पापडी भी डाल के इसको ओल इन वन करके दिखाएंगे आपका पापड आप बलाओंगे और जिसका फ्लेवरिंगर करेंगे इसके नाम का ही मसाला आपको रेडी मिलेगा हमारे पास से और 30 परसेंट डालो आपका प्रोड़क्स में रेडी हो जाएगा जैसे कि अमने सैंपल के तर पर कुछ नम्की बना के दिखाएता और उसको फाइनल पैकिंग हमारा इससे आजाएगा हर पाउच में आटोमेटिक ड्रॉप होगा और इस तरीकत से हमारा मां भूना पैक हो जाएगा यहां पर यह देशकता हमारा आटोमेटिक पांच पांच का लड़ी बनना सुरू हुआ था हमने पांच का प्रोग्राम डाला हुआ है अभी मैं आपको पैकेट खोल के दिखाऊंगा जो हमने पैक किया है वो इसमें अपना पर दिखाएगा हमारा जू नम्कीन है वो इसमे अच्छिम कर रखात दें के तो यहां दे सकता है इसमें आटोमेटिक यहां पन रही हमारी अब मैं सिर्फ इसमें प्रोग्राम डाल के आपको दिखाऊंगा वहारा सिंगल सिंगल पैकेट पनना सुरू हो जाए जाएगा मसीन वोई चालू कर दिया यह हमारे सिंगल सिंगल पैकेड बाना तो भी बन जाएगा अधाली वानी है तो भी बन जाएगा इसके अंदर यह हमारा एकेले ही मसीन आपका मिनिमम दस ग्राम और मेंकिन दो सो पचास ग्राम तो यह पैक करती है और एक मिनट में करीब तीफ पाउच यह बनाती है करीब घंटे का अठारे सो से दो जार और पाउच के उपर एमार पीनेट मेट लगाना या पाउच में हवावर ना या पूल सिंगल पैकेट साई है लड़ी जाइए वो सारा कुछ यह आटोमाटिक करेगी तो दोस्तों देखा मतलब कितना शांदा और बहतरी तरीके से दिखिए हमने नमकीन बनाया चिस बना करके और पूरा पैकेजिंग तक का पूरा प्रोसस हमने दिखाए कितनी आसानी पूरा पैसे काम को शुरू करें तो इसमें कितनी इंकम कर सकता है उसकी क्या मुनाफ़ा क्या मानगीन होने वाला इसमें यह आइटम ऐसी है तो जो सदावार मार्केट में चलते हैं लेकिन ऐसा तो है निके बिना प्रोफिट के लोग वाई इनको सेल कर रहे हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं और जो हमारी मसीन है मैंने आप कुछ जैसे अभी दिखाई है एक गंटे में करीब दो हजार करती है यानि कि 10 ते बारे गंटे आप चुलाते हो तो मिनियूम 20,000 का पाउच बनाएगी बनाएगी और 50 पैसे के प्रोफिट मार्जन से आप 10,000 का परड़े का अर्निक कर सकते हूं जो डिपेंड होगी वाप की सेल को पर होगी दोस्तों जितना आप सेल करोगे उतना ही आप अर्निक करोगे तो हर जगह है लोकल शॉप पे किराने की दुकान पे कहीं भी आप चले जाओ वहां भी आपका आराम से बिग जाएगा बिल्कु कोस्त उसको इस पूरे सेट अप को लेने की होने वाली है जो हमारे पास प्लांट होते है बड़े-बड़े कोई 6 लाग का है कोई 7 लाग का लेकि लोगों का उतना बजट नहीं है तो उसी बजट को धियान में रखते हूं मैं सब से कम लागत में आपको इस सेट आप का कीम काफी कम पुंजी से काफी कम लागत से देखिए आप लोगों का देखिए यह ब्यापार घर बैठे लगोद्योग शुरू हो जाएगा जिससे कि आप आठ से दसज़र डेली की इंकम कर सकते हैं देखो इसमें जो हमारी सारी बनाने वाली मसीन है जो आपका बेशन गूतने की और चिप्स काट्रे की मसीन यह सारी करीब आठ से नौ मसीन होंगी जो मात्री तीन लाग पिशेतर जार रुपे में हैं अगर दोस्तों आपका थोड़ा सा और बजट बढ़ जाता है तो हमारे पास बटी के लावा एक इलेक्टिक प्रायर मसीन आती है जिसके दौर आप बढ़ना चाहे मशीन लेना चाहे तो कैसे कोई कॉंट्ट करें है हमारा जो एड्रस है हमारा कोई अधर एसके से कोई कस्तुमर आते है तो नई दिली डेल्वेक देस सबसे नजीक होता है उसके बाद आपको ऑन्लाइन ओर देना तो उसका भी और आपको ऑनलाइन ओडर दे और मात तीन से चार जिन के अंदर मसीन उनको रेडी भी लेंगी उसके बाद वो आईए अपने सामने मसीन देखिए चला कर देखिए और साथ के साथ अपने सामने ही ट्रंक पोट कराईए और लेकर जाएगी मसीन